Hi friends, welcome to my channel. आज आप सबके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ palak paneer की रेसिपी। ये वाला पालक पनीर बिल्कुल वैसा ही बनेगा जैसे हम शादियों में खाते हैं ना पालक पनीर, बिल्कुल वैसा ही टेस्ट होगा। हम शादियों में जाते हैं और पालक पनीर खाते हैं और सोचते हैं कि ऐसा पालक पनीर घर पे क्यों नहीं बनता। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और जब भी आप पालक पनीर बनाए ना, इसी तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो पालक पनीर बनाने के लिए सबसे पहले हमें पालक को उबालना है। तो यहाँ पे मैंने पतीले में पानी गर्म करने के लिए रख दिया है और ये मैंने 300 ग्राम पालक लिया है जिसको अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। तो पालक पनीर बनाते समय जब भी आप पालक को उबालें ना तो कुकर में ना उबालें, इस तरीके से पतीले में उबालें, क्योंकि कुकर में पालक उबालने से क्या होता है, जो पालक का कलर है ना वो चेंज हो जाता है। इसलिए हमेशा आप पतीले में ही पालक को उबालें। इसे उबालने में ज़्यादा देर नहीं लगती, पाँच मिनट लगते हैं। अब आप देखेंगे पहले इसे ढक दें मीडियम फ्लेम पे और जैसे इसमें उबाल आने लगेगा फिर इसको ढके ना, बिना ढके ही हम तीन से चार मिनट तक इसको और उबालेंगे। जो इसका कलर है ना वो चेंज नहीं होना चाहिए। कुकर में क्या है, हम इसको उबाल लेते हैं फिर उसको काफ़ी देर तक ऐसे ही रहने देते हैं, उससे क्या है पानी में रखे रखे इसका कलर चेंज हो जाता है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। आप देख सकते हैं इसमें अच्छा सा उबाल आ गया है और देखने में ही लग रहा है कि पालक अच्छे से उबल गया है। तो बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं उबालना है। अब गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे। पानी में हमें इसे बिल्कुल भी नहीं रहने देना है, तुरंत ही पानी में से निकाल लेना है। तो अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे छान लेते हैं। और इसे छानने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा आप ठंडा पानी डाल दें। उसके बाद इसको ऐसे ही रहने देते हैं, बाद में इसका paste बनाएंगे। अभी इसे उठा के हम साइड में रख देते हैं। अब बाकी की तैयारियां कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने जार लिया है, इसमें हम डाल देंगे। यहाँ पे मैंने प्याज ली है एक मीडियम साइज़ की, छः से सात कलियाँ लहसुन की ली है, तीन हरी मिर्च ली है, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लिया है और दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं। तो सबसे पहले हम प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और इसी के साथ ना आधा चम्मच हम जीरा डाल देंगे। इस सब का हम paste बनाएंगे बिना पानी डाले। तो आप देखेंगे paste कुछ इस तरीके का दिखेगा। अभी हमें इसमें पानी नहीं डालना है, तो अच्छे से पीस लेना है। और अब इसी में हम टमाटर डाल देंगे। तो हमें अलग से पहले प्याज को भूनने की ज़रूरत नहीं है, बाद में टमाटर भूने उसमें काफ़ी देर लग जाती है। तो इस तरीके से सारी चीज़ों का हमें एक साथ paste बना लेना है। और जब आप इसे अच्छे से भूनेंगे ना तो उसका टेस्ट ही अलग आएगा पालक पनीर में। तो बस इन सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे। पानी डालने की इसमें ज़रूरत नहीं है, टमाटर की वजह से ये अच्छे से पिस जाएगा। ये देखिए एकदम बढ़िया से पिस गया है, कुछ भी चीज़ इसमें साबुत नहीं है। तो इसे ट्रांसफ़र कर लेंगे और फिर से सेम जार में हमने ये जो पालक उबाला है अच्छे से ठंडा हो गया है, इसका paste बना लेंगे। पालक को पीसते समय भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, बिना पानी डाले ही अच्छे से ये पिस जाता है। तो इसका भी paste हम रेडी कर लेंगे। और अब चलते हैं पालक पनीर बनाने के लिए। तो उसके लिए कढ़ाई में हम डालेंगे पाँच से छः बड़े चम्मच ऑयल। आप ऑयल की जगह पे देसी घी का यूज़ भी कर सकते हैं। और जैसे ही ऑयल हल्का सा गर्म हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग, दो पिंच के करीब हींग डालेंगे और हींग को हल्का सा भून लेंगे।
और अब इसमें हम डाल देंगे paste जो हमने रेडी किया है, प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च का सारा paste इसी में डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नॉर्मली देखा है कई बार लोग palak paneer बनाते हैं, पहले प्याज को भूनते हैं फिर टमाटर को भूनते हैं, तो काफ़ी देर भी हो जाती है, लेकिन इस तरीके से आप बनाइए बहुत जल्दी बन जाता है और बहुत ही टेस्टी बनता है। अब हम इसे ढक के थोड़ी देर तक भून लेंगे सारी चीज़ों को। और ये जैसे आप देखेंगे इसमें से ऑयल अलग दिखने लगा है, मतलब अच्छे से भुन गया है, दिखने में ही लग रहा है। फिर उसके बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो यहाँ पे सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं। अब गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें बाकी सारे मसाले डालेंगे। एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, साथ ही में एक चम्मच ही हम इसमें डालेंगे देगी लाल मिर्च और किचन किंग मसाला डाल देंगे एक चम्मच, या आपके पास कोई भी मीट मसाला है वो भी डाल सकते हैं। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रखें हमें इसमें हल्दी बिल्कुल भी नहीं डालनी है, क्योंकि palak paneer में अगर आप हल्दी डाल देंगे ना तो जो palak paneer का कलर है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा। तो बस सारे मसालों को उसमें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे दूध वाली मलाई। बिल्कुल फ्रेश मलाई आपको लेनी है, दो बड़े चम्मच। तो ये ज़रूर डालिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है palak paneer का। बस इसे मिक्स करेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे फिर से मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे। बस बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे। अभी हम ढक देते हैं और बीच बीच में चलाते हुए मसाले को अच्छे से भूनेंगे। दो से तीन मिनट के बाद ही आप देखेंगे यहाँ पे ये मसाला कुछ आपको इस तरीके का दिखेगा, अच्छे से भुन गया है और बिल्कुल भी नहीं पता चल रहा है कि इसमें हमने दूध की मलाई डाली है। तो यहाँ पे मसाला अच्छे से भुन गया। अब इसमें हम डाल देंगे पालक का paste. तो पालक को भी आपको अच्छे से पीस लेना है, ये सारा हम इसमें डाल देंगे। और आप देख सकते हैं जो पालक का कलर है बिल्कुल ग्रीन है, चेंज बिल्कुल भी नहीं हुआ है। तो आपको इसी तरीके से उबालना है, पतीले में, कुकर में नहीं उबालना है। साथ ही में जार में थोड़ा सा पालक रह गया है तो हम इसी में थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे। तो टोटल मैंने यहाँ पे एक कप इसमें पानी डाला है। तो इसमें बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा पानी डाल देंगे तो palak paneer बहुत ज़्यादा पतला बनेगा। इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ एक कप इसमें पानी डाला है। अच्छे से मिक्स कर देंगे, गैस की फ्लेम को कर देंगे लो टू मीडियम और अब इसे ढक के पकाएंगे तीन से चार मिनट तक। बीच बीच में चलाते रहेंगे और चार से पाँच मिनट के बाद आप देखेंगे इसमें से ऑयल बिल्कुल अलग दिख रहा है। और पहले से ये ग्रेवी जो है थोड़ी सी गाढ़ी भी हो गई है, लेकिन अभी हमें इसे थोड़ा सा और गाढ़ा करना है। तो बस अब इसमें हम डाल देंगे पनीर। तो मैंने यहाँ पे 200 ग्राम पनीर लिया है, इसको आप अपने हिसाब से पतला छोटा कैसा भी काट सकते हैं। ये डाल देंगे, मिक्स करेंगे और फिर से दो से तीन मिनट तक और हम इसे ढक के पकाएंगे।
तो बस मिक्स करके इसे ढक देते हैं और बीच-बीच में चलाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि नीचे की साइड से ये चिपके ना। तो टोटल छः से सात मिनट या आठ मिनट तक आपको इसे पकाना है। और ये देखिए यहाँ पे ये पालक पनीर हमारा बनके रेडी है। पनीर भी सॉफ्ट हो गया है और ग्रेवी भी बिल्कुल परफेक्ट बनी है, बहुत ज़्यादा पतली नहीं है, बहुत ज़्यादा गाढ़ी नहीं है। तो बस अब गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे सर्व कर लेते हैं। लेकिन सर्व करने के बाद इसके ऊपर हम तड़का लगाएंगे, तो उसके लिए तड़के पैन में हम डालेंगे देसी घी। तो दो बड़े चम्मच हम इसमें घी डालेंगे। इसमें घी आप थोड़ा सा ज़्यादा ही डालें, इससे इसका टेस्ट ना बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और जैसे घी हल्का सा गर्म होगा, गैस की फ्लेम को आपको बिल्कुल लो ही रखना है। और जैसे घी हल्का सा गर्म होगा, हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी साबुत लाल मिर्च डाल देंगे। आप चाहें तो दोबारा इसमें हींग भी डाल सकते हैं, दो से तीन पिंच अगर आपको हींग का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है तो। बस उसके बाद साबुत लाल मिर्च को हल्का सा भूनने के बाद इसमें हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ लहसुन। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन लिया है, ये डाल देंगे। आप इसमें बारीक कटा हुआ अदरक भी डाल सकते हैं अगर आपको अदरक पसंद है तो, लेकिन मैंने यहाँ पे सिर्फ साबुत लाल मिर्च और लहसुन डाला है। इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। और देखिएगा ये लहसुन और लाल मिर्च का जब हम तड़का इसके ऊपर लगाएंगे ना तो पालक पनीर का टेस्ट बिल्कुल बदल जाएगा। तो ये देखिए तड़का हमारा बनके रेडी है। अब हम इसे पालक पनीर के ऊपर डाल देंगे। और ये लीजिए, ये शादियों वाला हमारा पालक पनीर बनके रेडी है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगा। आज की वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करे बिना मत जाइएगा, शेयर कीजिएगा फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हम जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।